Euclid division algorithm का use करके हम HCF निकालना देखेंगे 135, 225 का हमको HCF निकालना है तो यहाँ पर बड़ा नमबर है 225, छोटा नमबर है 135 तो 135 से बड़े नमबर 225 को divide करेंगे तो यहाँ one times में जाएगा 135 यहाँ minus करें तो यहाँ आगे 90 तो जो remainder से इस डिविजर को फिर से दिवाइड किया जाएगा 135 को तो यहाँ भी one times में जाएगा 90 और यहाँ reminder आ गया 45 तो इस remainder से इस division को फिर से डिवाइड किया जाएगा तो 90 को फिर से डिवाइड करें 45 से तो टाइम वे 90 और इस वार रिमेंडर कुछ नहीं है, रिमेंडर जीरो आया, तो जब लास्ट वाला रिमेंडर जीरो आ जाया, तो उस टैम पे टीमीचर जो होता है, वही HCF होता है